हे गाइस मैं हूं मोनू, आप देख रहे हैं M machine build YouTube channel. So budget gamer के ऊपर सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली जो ब्रांड है Ant Esport, उन्होंने अपना स्टीयरिंग व्हील मार्केट में लॉन्च कर दिया है। ये है जी डब्ल्यू वन एटी, इसका मॉडल नंबर है। काफी अच्छा खासा कंपटीशन देने के लिए यहाँ पर Ant Esports ने इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया है। वैसे तो देखो स्टीयरिंग व्हील काफी सारी बड़ी ब्रांड में काफी ज्यादा कॉस्टली स्टीयरिंग व्हील भी आ जाती है, जो कि आपको हैप्टिक फीडबैक वगैरह ऑफर करती है। सेम उसी तरह इसमें भी आपको हैप्टिक फीडबैक देखने मिलता है और भी कई सारे फीचर्स है जो कि Ant Esport ब्रांड ने कम से कम प्राइस में रहते हुए आपको ऑफर करने की कोशिश की है। ये स्टीयरिंग व्हील करीबन मेरे पास एक हफ्ते से है, तो मैंने इसमें तीन चार गेम्स को भी ट्राई किया है, सिमुलेटर वगैरह भी, तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा आपके साथ। वैसे तो देखो ये मार्केट में आपको अंडर सिक्स थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा। हो सकता है Ant Esport ब्रांड इसकी प्राइस को थोड़ी और भी ड्रॉप कर दे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस यहाँ पर बॉक्स ओपन करते ही आपको एक यूएसबी टाइप सी केबल देखने मिलता है, अलॉन्ग विथ उसके साथ एक और केबल आता है जो कि आपके निंटेंडो स्विच वगैरह के साथ कनेक्शन कर सकते हो और मल्टीपल इसमें डिवाइस का सपोर्ट आपको देखने मिलता है। Then यहाँ पर आपको दो छोटे क्लैंप्स मिल जाएंगे। ये क्लैंप्स आपके जो स्टीयरिंग व्हील है आपके टेबल पर बहुत अच्छी से फिक्स करने में मदद करेंगे। और अगर आपका टेबल सरफेस एकदम फ्लैट है तो यहाँ पर आप इस तरीके के वैक्यूम कप का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी यहाँ पर हमें एक रेसिंग पैडल मिल जाता है। पैडल्स ये एक ब्रेकिंग के लिए है और एक एक्सेलरेशन के लिए है। बाकी पूरा मटेरियल देखो इसका प्लास्टिक का बना हुआ है। इसका जो स्विच है मतलब केबल है, ये मुझे टेलीफोन के वायर जैसा दिख रहा है, आर जे इलेवन का जो केबल होता है उस तरीके से है। फिलहाल ये स्टीयरिंग व्हील के साथ हमारा अटैच होएगा, किस तरीके से अटैच करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी एवरेज है, मतलब ज्यादा एकदम आप हाई क्वालिटी भी नहीं कह सकते और एकदम चीप भी नहीं है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा स्टीयरिंग व्हील है जो कि एर्गोनॉमिक डिजाइन के साथ आता है। इसमें काफी सारे बटन्स देखने मिलते हैं, सारे बटन को आप कस्टमाइज कर सकते हो और अपने हिसाब से आपको जो भी सेट करना है वो सेट कर सकते हो। इसमें राइट और लेफ्ट गियर शिफ्टर का आपको ऑप्शन देखने मिल जाता है। तो यहाँ पर गियर इसमें दिया गया है लेकिन स्टीयरिंग पर दिया गया है, ये दोनों आप जो देख रहे हो। और ये जो मेरे को मटेरियल दिख रहा है ना, यहाँ पर थोड़ा रबराइज फिनिश देखने मिलता है, जिससे लुक काफी प्रीमियम लगता है और मतलब फील भी काफी प्रीमियम होता है। बैक साइड से पूरा डिजाइन देख लो किस तरीके का है, पूरा प्लास्टिक मटेरियल यूज किया गया है। बाकी यहाँ पर यूएसबी केबल देखने मिलता है, यूएसबी केबल की क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है। नाउ स्टीयरिंग व्हील के पीछे यहाँ पर आप देख सकते हो यूएसबी फीमेल पोर्ट दिया गया है और अपना जो लैन कनेक्टर था वो आपको दिया गया है। तो यहाँ पर जो आपका वैक्यूम कप है आपको किस तरीके से इंस्टॉल करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको छोटे छोटे होल्स देखने मिल जाएंगे, आपको इस तरीके से अलाइनमेंट करके आपको ऐसा लगाना है और टर्न कर देना है। इसके बाद ये फिक्स हो जाता है, इसमें से निकलता नहीं है। बाकी इस तरीके का जो इसमें अटैचमेंट दिया है इसे ऊपर साइड रखना आप, क्योंकि जब आप रिमूव करोगे सारे कप को अपने टेबल से तो ये आपको थोड़ा हेल्प करेगा वैक्यूम को रिलीज करने में। बाकी यहाँ पर आप सभी वैक्यूम को लगाकर अपने टेबल पे, मतलब अगर आपका ग्लॉसी टेबल है तो उस पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से ग्रिप बना लेता है। मुझे लगता है कि वैक्यूम के साथ आपको यहाँ पर आपका जो क्लैंप है उसको भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा टेबल जो है ग्लॉसी फिनिश का है, तो इसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से स्टिक हो गया था, मतलब काफ़ी ज़्यादा पकड़ बना ली थी इसने।
और बाकी यहाँ पर आप में क्लैंप भी मिलता है, अगर आपका किसी वजह से टेबल पर इंस्टॉल नहीं हो रहा है, आपको लग रहा है हिल रहा है या फिर टेबल की फिटिंग आपको सही नहीं लग रही है, तो क्लैंप का यूज़ करके इस तरीके से आप पूरे स्टेयरिंग व्हील को अपने किसी भी तरीके के टेबल सरफेस पे इंस्टॉल कर सकते हो। एक बार क्लैंप लगा दिए ना आपने तो इतना समझ लो कि आपका स्टेयरिंग व्हील है वो जगह से हिलने वाला नहीं है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बस देखना आपका जितना ज़रूरत हो सके उतना ही टाइट करना। बाकी अगर स्टेयरिंग व्हील की हम बात करें तो पूरा स्टेयरिंग व्हील देखने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, बिल्ड क्वालिटी इसकी पूरी प्लास्टिक की है, ध्यान रखना। ये देखो एवरेज जो बजट सेगमेंट का स्टेयरिंग व्हील होता है उसमें आपको बिल्ड क्वालिटी मतलब एवरेज दी जाती है। बाकी आपको फीचर्स तो इसमें बहुत सारे दिए गए हैं। बाकी अगर मैं लॉक की बात करूँ तो इसमें लेफ्ट राइट यहाँ पर आपको दोनों साइड लॉक देखने मिलता है। ये एक्चुअली 270 डिग्री तक रोटेट होता है। और देखो गेम प्ले करने में एज सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ती है। अगर आप ज़्यादा कुछ दिमाग में लेके चल रहे हो कम बजट में रहते हुए, तो मैं आपसे सीधा बात कहना चाहता हूँ, महंगे से महंगे स्टेयरिंग व्हील आते हैं, आप उसके साथ कंपेयर करोगे तो देखो इसको टक्कर नहीं दे सकता है। फिलहाल अगर आप अपने यूज़ के हिसाब से देख रहे हो कोई सस्ता सा स्टेयरिंग व्हील, तो ये स्टेयरिंग व्हील काफ़ी अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इस पर वन ईयर आपको ब्रांड की तरफ से वारंटी भी देखने मिल जाती है। बाकी अगेन मैं बता रहा हूँ इसमें जितने भी स्विच है इसको सब shortcuts as a shortcuts use कर सकते हो, जो कि आपके गेम प्ले में काफ़ी ज़्यादा काम आएंगे। आप इसे एक्सबॉक्स, पी एस थ्री के साथ भी यूज़ कर सकते हो, पी एस फोर के साथ भी यूज़ कर सकते हो, विंडोज़ के साथ यूज़ कर सकते हो। नाउ जो हमारा एक्सेलरेशन पैड है उसकी कनेक्शन आपको कुछ इस तरीके से करना है, एक ही केबल लगाना है आपको स्टेयरिंग व्हील के बैक साइड में, आपका जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो जाता है। बहुत इंस्टॉलेशन ईजी है इसका। बाकी यहाँ पर हमने गेम टेस्ट तो काफ़ी सारे किए थे। अब देखो मेनली लोग स्टेयरिंग व्हील फॉर्जा जैसे गेम को प्ले करने में लेते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने जी टी ए फाइव को प्ले किया था और एक्चुअल में देखो काफ़ी ज़्यादा मजा आ रहा था। देखो इसमें गेम की बहुत सारी सेटिंग होती है, आप अपने हिसाब से सेटिंग्स में जाके कस्टमाइजेशन कर सकते हो, मतलब आपके हिसाब से कितना रोटेशन पे आपका जो स्टेयरिंग है वो रोटेट करना चाहिए, कैसा कैसा गेम है, मतलब जैसी जैसी उसमें व्हीकल होगी उसके हिसाब से आप अपने स्टेयरिंग को कस्टमाइज कर सकते हो, जो गेम का कंट्रोल पैनल होता है। बाकी यहाँ पर देखो हमने शिप वगैरह सब कुछ चला दी थी, इसमें जितनी चीज़ मिल रही थी मैंने सब ट्राई करके देखा। जो, जो देखो जी टी ए में बस होता है, ट्रक होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी मिलती है, और जो कार होता है जो ज़्यादा स्पीड में भागती है वो कार थोड़ा मतलब यहाँ पर चलाने में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी, क्योंकि देखो ओवरऑल स्टेयरिंग का आपको पहली बात तो थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए। मेरा तो फर्स्ट टाइम था इसलिए मुझे ज़्यादा कुछ मतलब प्रॉपर तरीके से हैंडल नहीं कर पा रहा था। बाकी यहाँ पर गेम प्ले काफ़ी अच्छा रहा है इस स्टीयरिंग व्हील में। आपको ये स्टीयरिंग व्हील कैसा लगा वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मान लो अगर आप मेरे सामने प्राइस रखते हो और फिर पूछते हो मुझसे बिल्ड क्वालिटी कैसी है, तो मैं कहना चाहूँगा बहुत ऑसम बिल्ड क्वालिटी मिलती है आपको इस प्राइस रेंज में रहते हुए, और ब्रांड की तरफ से वन ईयर की वारंटी भी मिलती है, तो इनकेस अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो ये डायरेक्ट आपके घर से पिकअप हो जाएगी और आपको कहीं सर्विस सेंटर लेकर भटकना नहीं पड़ेगा इसको। तो ये सब फीचर्स के साथ आने वाला है, ये मात्र 6000 के अंदर आने वाला स्टीयरिंग व्हील मिलता है आपको। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि आपको इसी तरीके की कंटेंट काफ़ी सारी हमारे चैनल पर देखने मिलेगी।
आपको किसी भी तरीके की PC build चाहिए किसी भी बजट में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए M Machine build. Change कर।